खड़े होकर किए जाने वाले आसन। सर्वप्रथम नमस्कार आसन। अंदर सांस भरते हुए नमस्कार की मुद्रा में सांस को रोक के रखेंगे, फिर सांस को धीरे धीरे छोड़ते हुए सामान्य स्थिति में आएँगे। दूसरा है हस्त उत्थान आसन। दोनों हाथों को सांस अंदर भरते हुए पीछे की तरफ होल्ड करेंगे, यहाँ रोकेंगे, सांस को भी रोकेंगे और सांस को धीरे धीरे छोड़ते हुए आगे की ओर आएँगे और सामान्य स्थिति में आएँगे। नेक्स्ट है पाद हस्तासन। जिनके कमर में दर्द है वो ये आसन नहीं करेंगे। सांस को अंदर भरते हुए हाथ ऊपर और छोड़ते हुए हाथ नीचे ले जाएँगे और अंगूठों को टच करेंगे पैर के और धीरे धीरे सांस भरते हुए बाहर सामान्य स्थिति में आएँगे। फिर है ताड़ आसन। ताड़ आसन करने के लिए दोनों हाथों को लॉक करेंगे, सांस को अंदर भरते हुए बॉडी को ऊपर की ओर स्ट्रेच करेंगे, पंजों पर खड़े होंगे। कंसंट्रेशन मेमोरी के लिए बहुत अच्छा आसन है, स्थिरता प्रदान करता है और सांस को धीरे धीरे छोड़ते हुए सामान्य स्थिति में आएँगे। इसी का वेरिएशन है तिर्यक ताड़ासन। इसमें ताड़ासन की तरह ही करना है, सांस को अंदर लेते हुए ऊपर की तरफ और किसी एक ओर झुक जाना है, फिर सांस को धीरे धीरे छोड़ते हुए सामान्य स्थिति में आना है। इसे दूसरी ओर से भी कर सकते हैं, सामान्य स्थिति में आ जाएँगे। फिर अर्धकटी चक्रासन। इसमें दोनों हाथों को कमर पे रखेंगे, अंगूठे आगे की तरफ, सांस को अंदर भरते हुए पीछे की ओर अपर पोर्शन को ले जाएँगे बॉडी के और होल्ड रखेंगे सांस को। धीरे धीरे फिर सांस छोड़ते हुए आगे की तरफ आएँगे सामान्य स्थिति में। अर्धकटी चक्रासन लो बैक एक की प्रॉब्लम में बहुत ही लाभकारी आसन है। त्रिकोण आसन। त्रिकोण आसन में एक से डेढ़ फीट की दूरी दोनों पैरों के बीच में, हाथों को बिल्कुल पैरेलल सीधा ही रखना पूरे आसन के दौरान, और एक हाथ को पैर से टच कराएँगे, दूसरे हाथ पे नज़र रहेगी और सांस को होल्ड रखेंगे। फिर सांस को धीरे धीरे छोड़ते हुए सामान्य स्थिति में और सांस अंदर भरते हुए इसी तरह दूसरी तरफ से ये करेंगे, हाथ को पैर की तरफ टच कराएँगे, दूसरे हाथ को देखना है, हाथ की उंगली को, फिर सांस छोड़ते हुए धीरे धीरे सामान्य स्थिति में आना है। फिर वृक्षासन। वृक्षासन बच्चों के लिए बहुत ही लाभकारी, मानव शरीर के स्थिरता प्रदान करने के लिए। इसमें पैर को जंघों पर रखना है और पेरेनियम से एड़ी को टच करते हुए और इस तरह नमस्कार की मुद्रा में सामने एक बिंदु पर केंद्रित रहे ध्यान, सांस को रोकना है, फिर सांस छोड़ते हुए हाथों को नीचे, फिर पैर नीचे आएँगे। ये है वृक्षासन। इसको दूसरे पैर से भी किया जा सकता है। आ, सांस भरते हुए हाथ ऊपर जाएगा, तो सांस रोकेंगे, साथ में कंसंट्रेट करेंगे और सांस छोड़ते हुए नीचे की तरफ आएंगे। अगला है ध्रुव आसन। ध्रुव आसन भी वृक्षासन जैसा है, इसमें पंजे आगे की तरफ खुले हुए होते हैं और इसी तरह कंसंट्रेशन बढ़ाने के लिए ये आसन भी है। अगला है वीरभद्रासन। वीरभद्रासन में एक पैर आगे की तरफ, पूरा लोड बॉडी का लगभग घुटनों पर, और दूसरा पैर पीछे की तरफ होगा, आप देख सकते हैं। और सांस को होल्ड रखना है, सांस छोड़ते हुए फिर धीरे धीरे सामान्य मुद्रा में आना है। इस तरह से ये थे खड़े होकर किए जाने वाले आसन। अगले वीडियो में हम लोग बैठकर किए जाने वाले आसन देखेंगे। आज का सेशन यहीं समाप्त करते हैं। ओम सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्।